एक बूंध ही काफी है, खाट पर बड़ा आदमे भी दोड पड़ेगा, सूखी बेजा नसों में ताकत भर देगा, चोट मोट सूजन में लगाते ही असर सुरू, डाइवटीज का कर देगा, बिल्कुल जड से सफाया, नमस्कार दोश्तो, दोश्तो आज की इस वर्यू में ह था कर देगा, नसों में भी खून दोड़ने लगेगा, क्योंकि इससे आपका ब्लड सरकुलेशन प्रोपर बना रहेगा, जिससे की आपका सरीर तो ताकत वर बनेगा ही, यानि जो अंग आपके प्रोपर रूप से काम नहीं करते, वो अंग भी प्रोपर रूप से काम करें और यदे diabetes रोग की बात करो तो diabetes रोगियों के लिए भी ये पोधा एक वर्दान की रह है दोस्तो आज की सुल्य में हम बात कर रहे हैं आख के पोधे की, दोस्तो आख को आख आकडा और मधार के नाम से जाना जाता है, दोस्तो ये पोधा आपको कहीं भी खर पतवार में खड़ा हुआ मिल जाता है खेतों के किनारे खड़ा हुआ ये पोदा मिल जाता है जो आप इस वीडियो में देख रही है दोस्तों ये बहुत अधिक चमत का रही है आपके स्रील में चाहे घुटनों का दर्द हो जोडों का दर्द हो, कमर का दर्द हो, पैरों में दर्द हो, तलवों में दर्द हो दोस्तो हर त्रहे के दर्द का नुस्खा ये इलाज है दोस्तो चाहे आपको मोच आ गई हो, चोट लग गई हो, सूजन हो उसका भी ये नुस्खा इलाज है बस आपकी चोट कहीं से फूटी हुई नहीं होनी चाहिए यदि आपकी चोट से खून रिष्टा है तब आपने इस पोदे का प्रियोग नहीं करना है दोस्तो यदि आपको डायवटीज की बीमारी है और आप अपने सुगर के लेवल को कंट्रोल में रखना चाहते हैं दोस्तो तब भी ये पोदा आपके लिए वर्दान की तरह काम करेगा और इसको लगाते ही 10 मिंट के अंदर आपका दर्द चाहे जोडों का दर्द हो गुटनों का दर्द हो कमर का दर्द हो छूमंतर की तरह है गायब होज़एगा इतना चमतकारी है पोदा इतना वर्दान है इस पोदे के पास उस आग पर सेख लें और जिसे से चिकन है उसे हलका सा तिल काते लिए सरसों का तेल लगांकर इसको गरम करें और यहाँ पर आपने बांग लें जहाँपर आपने जोडों के दारग शूर्खिणों के दार पर एक बूंद लग से से emailed कमरें आपके दर्द को छुमंतर की तरहें गायब करने का काम करते हैं इतना चमतकारी है आप जोडों के दर्द में भी सेम ऐसे ही प्रयोग कर सकते हैं कमर के दर्द वाली जिगहें पर भी सेम ऐसे ही प्रयोग कर सकते हैं या आपके AD के टकनों में दर्द है या आपके पैरों के तल्वों में दर्ध है तो वहाँ पर भी आप इसका प्रयोग ऐसे ही कर सकते हैं हलका सा सरकलों में मुस्री में इसके दूद के मसाज करें और उपर से इस पत्ते को हाग पर सेकर रखते हैं और आप किसी भी गरम चीज की साहते से वहाँ पर सिकाई भी कर सकते हैं उससे आपको और भी अधिक चमतकारी फाइदा मिलेगा यानि आपने इस आपके पत्ते का इस तरह से परयोग करना है दर्ध के लिए यदि आपको दर्ध वाली जगहें पर इसका परयोग करना चाहते हैं लेकिन दोस्तों आपने इस बात का ध्यान अखना है इस आपके दूद की जो आपके दूद निकालेंगे उसकी बूंद आपकी आँखों में नहीं गती चाहिए वरना अंदापन आसकता है इसलिए आपको इसको सो समझ कर ही परयोग करना है अब बात आती है डायबटीज के बारे में कि आप इसको डायबटीज पर कैसे परयोग करें तो दोस्तों डायबटीज के लिए आप इसके एक पत्ते को लें और रात को सोते समय या अप दिन में सुभई आप इसके एक पत्रे को जहां से चिकना पार्ट है वहां से आप अपनी पैरों के तलवे पर बांग लें आप वहां से बांग सकते हैं उसके अपोजिट साइट से बांग सकते हैं और ये फोध भी काम करेगा, यानि कम तरीके से काम करेगा, यानि कि एक होता ना, हलका नुस्खा बन जाता है, एक होता हैवी नुस्खा, यदि आप इसके बैक साइड से, उल्टे साइड से बांदेंगे, तो ये हैवी नुस्खे की तरहें काम करेगा, लेकिन यदि आप इस तीन दिन से जादा इसका प्रयोग नहीं करने हैं और आप देखेंगे दोस्तों कि आपका सुगर लेवल बिलकुल कंटोल हो जाएगा जो आपका सुगर पहले 300 या 400 रहता है वो बिलकुल 100 पर आ जाएगा इतना चमतकारी है ये आपका पोदा डायबटिज रोक के लिए किसी वर्दान की तरहें काम करता है दोस्तों तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी इस नुस्खे का आज से ही परियोग करें और आपने सबी तरहें के दर्द और इस डायबटिज की विमारी का इलाज करते हैं दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो वेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि सबी आने वाली वडियो की नोटिपकेशन आत रहे धन्यवाद वस्तों